हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने जा रही हूँ कुछ छोटे मोटे से टिप्स जिस आ, हर किसी को आते होंगे, जिसको नहीं आते हैं वो इनको ट्राई कर सकते हैं। तो सबसे पहले अगर आप मॉर्निंग में उठते हैं और पाँच बजे आपकी नहीं आँख खुल पाती है, मॉर्निंग में जल्दी नहीं उठ पाते हैं, तो आज मैं वो तरीका बताती हूँ आपको। सबसे पहले जब उठते हैं तो अपनी हथेलियों को देखें। ये जब हम छोटे थे तब मेरी मम्मी ने हमें सिखाया था, एक मंत्र है, कराग्रे वस्ते लक्ष्मी करमध्ये सरस्वती करमुलेत गोविंदा प्रभाते कर दर्शनम। ये एक मंत्र है जो डेली मॉर्निंग में मैं जब उठती हूँ तो बस इसका जप करती हूँ, अपनी हथेलियों को देखती हूँ, फिर हथेलियों को अपने चूमती हूँ और फिर इसके बाद खूब अच्छे से हाथों को रगड़ करके एक हीट बन जाती है, फिर वो अपने चेहरे पे लगाना चाहिए, अपनी बॉडी पे लगाना चाहिए। फिर उसके बाद मैं तीन बार धरती माँ को स्पर्श करती हूँ और जो अपना सीधा पैर होता है इसको मैं अपने धरती पर रखती हूँ, कभी भी दायां बायां पैर नहीं रखना चाहिए। फिर मैं उठती हूँ, उठने के बाद फिर मेरे डेली के रूटीन शुरू हो जाते हैं। और मैं आपको बता दूँ, यही मेरा डेली का रूटीन रहता है। सुबह उठ के अपनी हथेलियों को देखना, धरती माँ को स्पर्श करना, पैर छूना उनके, क्योंकि धरती माँ है जो कि दिन भर बोझा उठाती हैं, जो कि हम लोग मल मूत्र वगैरह गंदगी कितनी सारी धरती माँ के ऊपर फेंक दें फेंकते हैं, तो कम से कम सुबह को हम कुछ सेकंड के लिए उनको पैर तो ज़रूरी छू सकते हैं। तो अभी मैं निकल रही हूँ रूम के बाहर और काफ़ी ज़्यादा अंधेरा है, आप लोग देख सकते हैं। अब सीधे चलती हूँ मैं मंदिर में, तो मंदिर की मैं लाइट ऑन करती हूँ, आप लोगों को दर्शन कराती हूँ। तो यही मेरा डेली का रूटीन रहता है। उठ के सीधे आती हूँ मंदिर में, मंदिर की लाइट ऑन कर देती हूँ। फिर मुँह हाथ मुँह धोने के बाद में पानी वगैरह पीती हूँ, पर फ़िलहाल आज मैं पानी नहीं पीऊँगी क्योंकि आज मेरा रविवार का व्रत है। संडे वाले दिन मैं जल वगैरह देने के बाद में ही पानी पीती हूँ और फिर सूर्यास्त के बाद भी पानी नहीं पीते हैं। जो भी है सूर्य सूर्य जब उदय रहते हैं तो उससे पहले ही आपको खा पी लेना चाहिए, उसके बाद हम नहीं पीते हैं। और फिर बस अभी मैं मुंह हाथ मुंह धो के फिर लग जाऊंगी अपने काम पे। सीधे अभी ब्रश नहीं करती हूँ, जब मुझे चाय पानी कुछ भी लेना नहीं होता तो ब्रश भी मैं नहाने के टाइम ही करती हूँ। तो मैं आगे वाले रूम में आ गई हूँ, तो बस यहाँ के खिड़की के पर्दे वगैरह सब खोल दूँगी और बस जो ये कांच लगा रहता है इसको भी खोल दूँगी। गेट तो अभी खोलना मुश्किल होता है क्योंकि हवा बड़ी तेज़ आती है। वैसे फ़िलहाल आज इतनी ठंड थी नहीं जैसे रहती हमेशा, उतनी ठंड थी नहीं आज, बिल्कुल नॉर्मल ठंड थी। तो बस अब यहाँ पे झाड़ू वगैरह निकाल लेती हूँ। सबसे पहले मंदिर में ही लगाती हूँ मैं झाड़ू हमेशा, फिर इसके बाद मैं रूम वगैरह में लगा के सीधे कचरा बाहर लेके पूरे ऊपर मैं लगा लूँगी सीढ़ियों सहित। फिर उसके बाद मेरा पोछा शुरू हो जाएगा लगाने के लिए। और ये टाइम ना इतना अच्छा लगता है कि बिल्कुल आ, कम आवाज़ में हम भजन चलाते हैं, सब लोग सो रहे होते हैं, सबके खर्राटों की भी आवाज़ मुझे आती है और ये टाइम बड़ा अच्छा लगता है, बड़ी अच्छी वाली फीलिंग आती है। ये समय ऐसा रहता है कि जो हम बोलते हैं मतलब वो हम भगवान के पास पहुंचती हैं। कहते नहीं है कि जितनी देवियाँ शक्तियाँ होती हैं वो सूर्य सूर्य भगवान को नमस्कार करने के लिए जाती हैं। तो उस टाइम अगर हम जगे हुए रहते हैं, भगवान से जो मांगते हैं तो भगवान वो हमारी मुरादें पूरी करते हैं। तो सबसे पहले मैं अपना गेट वगैरह सब कुछ खोल के आ गई हूँ नीचे, क्योंकि वो तो मैं हमेशा ही खोल देती हूँ। जैसे ही हम उठें सबसे पहले हमारा जो मेन डोर होता है उसको ओपन कर देना चाहिए, क्योंकि वही एक, वहीं से ही हमारे घर में एक पॉजिटिव एनर्जी आती है, वहीं से ही अच्छी हवाएं आती हैं। कुछ लोगों के घर मैंने देखा है कि जैसे हम एंटर होते हैं अजीब सी स्मेल आने लगती है, उसकी बजाय ये लोग खिड़की दरवाजे तक नहीं खोलते। सर्दियों में इतना इनको डर लगता है हवा से, और मुझे तो बिल्कुल भी नहीं। कोई कोई है जो दिन भर चप्पल पहने रहते हैं घर में, तो मुझे चप्पल भी बिल्कुल नहीं पसंद है। अभी आपने देखा होगा मैं जब उठती हूँ तो पाँच मिनट को पहनती हूँ, क्योंकि एकदम से बड़ा ठंडे पैर लगते हैं। और वैसे भी मेरी चप्पल है वो कपड़े की चप्पल है, ये वैसी चप्पल तो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं घर में। तो अभी ये जो गमले रखे हैं सामने, इनमें मैं पानी डाल दूँगी, क्योंकि दो दिन से मैंने इनमें पानी नहीं डाला था। और जो मेरे इधर समी के हैं, आंवला है, तुलसा जी, इनमें मैं पानी नहीं डालती हूँ ये वाला, इनके लिए स्पेशल मैं बाहर से लेकर आती हूँ भर के ताज़ा, वो ही इनमें जल चढ़ाती हूँ। तो बस इनमें पानी डाल दूँगी। आप लोग देख रहे होंगे कितना ज़्यादा अंधेरा है। मुझे अच्छा लगता है, कुछ लोग बोलते हैं क्यों उठती हो, पर मुझे अच्छा लगता है, पता नहीं क्यों। जब से मैं उठने लगी ना, मेरी लाइफ में इतने सारे चेंज आ गए कि मैं बता नहीं सकती हूँ। मुझे खुद को मतलब एक अंदर इतनी ज़्यादा पॉजिटिवनेस आ गई, मतलब एक जो हमारी सोच होती ना वो हमेशा सकारात्मक रहती है अगर हम जल्दी उठते हैं। जल्दी उठने से बहुत सारी चीज़ें हमारी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाती हैं। तो बस इनमें पानी डालने के बाद में फिर मैं लगाना शुरू कर दूँगी पोछा। हो माता पिता तुम ही हो, तुम ही हो बंधु सखा तुम ही। तो फ्रेंड्स मेरी आरती यहाँ पे हो चुकी है, पूरी पूजा संपन्न हो गई है। अभी टाइम हो रहा है नौ और नौ बीस कुछ हो रहा है। तो मैं सात बजे एंटर हुई थी पूजा मंदिर में और मुझे इतना टाइम लग ही जाता है, एक से दो घंटे लगते हैं मुझे। आज व्रत था तो इसलिए आज थोड़ा ज़्यादा टाइम लग गया। तो अब चलते हैं बाहर, बस पर्दा वगैरह लगा दूँगी मंदिर का। तो फ्रेंड्स मंदिर की पूजा वगैरह होने के बाद में अब मैंने पिया है एक गिलास पानी और अब बस ये चाय और मूंगफली के दाने मैंने थोड़े से देसी घी में थोड़े से सेक लिए हैं, क्योंकि आज मेरे दो दो व्रत हैं। आज प्रदोष व्रत भी है और आज सूर्य भगवान का भी व्रत है। तो उसमें हमें तेल वगैरह नहीं खाना होता है, तेल नमक। तो आज पूरे दिन बस ये चाय वगैरह कुछ फल फ्रूट ले लूँगी, तो तेल वगैरह नहीं खाते हैं। और चाय मेरी थोड़ी सी गिर गई क्योंकि एक हाथ से मैं ना मोबाइल पकड़े हुई हूँ, तो जिस वजह से मेरी चाय भी नीचे से गिर गई। <laughs> तो यहाँ पे मेरी चाय बिल्कुल रेडी है, मलाई वाली चाय, जो कि मैं चाय में मलाई डाल के पीती हूँ।
एवरीवन गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे, ठीक ठाक होंगे। वैसे मेरी गुड मॉर्निंग आप लोगों के साथ, हाँ हाँ दिखा दूँगी।
मम्मा मम्मा मेरे रबड़ दिखा दो।
तो मेरी गुड मॉर्निंग पहले आप लोगों से हो चुकी है, तो पहले आप लोग इनसे बात कर लो, बाद में मैं कर लूँगी। दिखाओ जल्दी, हाँ इकट्ठी दिखा दो, इतना टाइम नहीं, ब्लॉग लंबा हो जाएगा। तो ये अपनी कुछ इन्होंने रबड़ इकट्ठी करके रखी है, इरेजर दिखा दो, ये रही, दिख गई सब।
अरे ठीक है मेरा।
तो जस्ट अभी मैं चाय वगैरह पीकर और जो मूंगफली के दाने थे वो अभी खा के आई हूँ और बस अब मुझे अपना रूम वगैरह सब क्लीन करना है। वैसे मैंने सुबह आपने देखा होगा सब पोछा वगैरह हो गया, बस ये बेडशीट मैं डेली ही झाड़ती हूँ क्योंकि कहीं ना कहीं मन ऐसा रहता है ना कि अगर थोड़ी सी भी सिमटी रहती है ना तो मुझे चैन नहीं पड़ता। तो बस वही थोड़ा ठीक करूँगी, कपड़े वगैरह ऊपर डाल के आऊँगी। फिर अभी दीदी अभी सो रही हैं तो
तो उनसे पूछूँगी कि आज वो दोपहर में क्या खाएंगी, तो बस वो ही बनाऊँगी क्योंकि घर पे कोई है नहीं, सास ससुर जी गए हुए हैं चाची के यहाँ पे, तो वो लोग हैं नहीं यहाँ पे। और बस नायशा और उनकी बुआ ही खाएंगी। आज मेरा तो फास्ट है, मेरी पूजा वगैरह हो चुकी है। और इसके पापा और अनिक गए हैं वहाँ दीदी को लेने के लिए पटना, तो बस यही लोग हैं, तो इन दोनों के लिए ही बनाऊंगी। तब तक मैं और जो मेरे सारे काम हैं वो निपटा लेती हूँ जब तक वो सोकर उठती हैं। टाइम तो अभी वैसे ग्यारह बज रही होगी और उनको ना संडे का ही दिन मिलता है सोने के लिए, आराम करने के लिए। वैसे आज उनको ट्यूशन जाना नहीं था तो इसलिए आज वो इतना लेट उठेंगे।
तब तक मैं और जो मेरे सारे काम हैं वो निपटा लेती हूँ जल्दी से।
फिर उसके बाद मैं आप लोगों से मिलती हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो मेरा सामान है थोड़ा उथल पुथल हो जाता है, बस उसको ही मैं सिस्टमेटिक कर रही हूँ, जो कि नाइशा बहुत बार इधर से उधर कर देती हैं, जो कि मुझे देखो अभी इनकी बुक भी इधर पड़ी हुई है और कुर्सी देखो कहाँ नाइशा उठा कर ले आई है। बस बेडशीट वगैरह मैं ठीक कर रही हूँ, थोड़ी सी नीचे से आवाज़ आ रही है तो उसको थोड़ा माइंड मत करना। बस बेडशीट लगाने के बाद में कम्बल वगैरह मैं लगा दूँगी। फिर चलते हैं ऊपर की तरफ। ऊपर मुझे जाना है कपड़े डालने के लिए। और आज नाइशा ने इतना परेशान कर लिया है, जहाँ मैं जा रही हूँ वैसे इनके दर्शन नहीं होते हैं, जब इनके पापा और भैया घर पे होता है तो दर्शन नहीं होते। देखो झाड़ू लगाने के बाद में कितना सारा कचरा निकला है, वो सॉरी चादर बिछाने के बाद में कितना सारा कचरा निकलता है झाड़ने के बाद में। तो वापस से मैंने इस रूम में झाड़ू लगाई है। तो अभी चलते हैं ऊपर। ऊपर यहाँ पे कपड़े डाल देती हूँ मैं फ़िलहाल जल्दी जल्दी। देखो मैंने नाइशा के लिए एक टास्क दिया है मटर छीलने का।
मम्मा मैं इधर ये मटर रखती रहती इधर ठीक है।
हाँ नहीं, उसमें दाने रखना इस वाली में, छोटी प्लेट में दाने रखना, क्योंकि इतनी नहीं छीलनी है, थोड़ी छीलनी है। और इसमें छिक्कल रखते जाना, ठीक है? क्योंकि नाइशा ने मुझे सुबह से परेशान कर लिया था मेरे पीछे चिपक चिपक के, तो इसलिए मैंने नाइशा को एक काम दे दिया है। अच्छे से छीलोगी ना?
हाँ।
ठीक है, तब तक मैं और किचन का काम कर लेती हूँ, उसके बाद हम बुआ के लिए पुलाव बनाएंगे।
मेरे लिए भी।
हाँ आपके लिए भी बनाऊंगी।
आ आ।
हाँ इधर रखो। गुड गर्ल है नाइशा। ये देखो, ये मटर छी-, छीलने के बजाय भाग गई और इतनी कम मटर इन्होंने छीली, थक गई और खा भी रही है उसमें से। छील दो बेटा, चलो हम ही छील लेते हैं।
हम्म।
कहती है जरा सी इतनी सी मटर छील के मम्मा मैं थक गई हूँ। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पे बनाने जा रही हूँ नमकीन पुलाव भी बोल सकते हैं और नमकीन चावल भी बोल सकते हैं, और बिरयानी, बिरयानी थोड़ा ना नॉन वेज टाइप हो जाता है, तो इसलिए ये चीज़ मैं नहीं बोलती हूँ कभी भी। तो यहाँ पे नमकीन चावल बनाने जा रही हूँ। और दीदी हैं अकेले, मैंने उनसे कई बार पूछा कि आपके लिए सब्जी रोटी बना दूँ, आप मेरे लिए मत सोचो कि मुझे थोड़ा भारी लगे, ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं बना दूँगी। पर उन्होंने बोला नहीं मुझे पुलाव ही बना दो, तो पुलाव बनाने जा रही हूँ। तो इसमें आपको कई बार ये रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ।
बस आज मैं प्याज वगैरह कुछ भी नहीं डालूंगी क्योंकि मेरा फास्ट है, तो मैं प्याज वगैरह कुछ भी टच नहीं करती हूँ, प्याज लहसुन वगैरह। तो राई जीरा डाल दिया है, हींग डाल दूँगी थोड़ी सी, और ये अदरक का पेस्ट है ये डाल दूँगी इसमें, और हरी मिर्च मैं डालना भूल गई थी जल्दी जल्दी में, क्योंकि मैं बड़ी वाली दीदी से अपनी बात कर रही थी। अब इसमें मटर आलू जो मैंने छील के रखे थे वो भी मैं इसमें ऐड कर दूँगी। सारे मसाले डालने के बाद में चावल भी डाल दूँगी और कुकर को कर दूंगी बंद, जो कि तीन सीटी लगाऊंगी, फिर मैं इन लोगों को खिलाऊंगी। और आज का ब्लॉग यहीं तक है क्योंकि थोड़ा मेरे सिर में दर्द हो रहा है तो इससे ज़्यादा मैं अभी नहीं बना पाऊँगी। और आशा करती हूँ आपको आज का ब्लॉग मेरा अच्छा लगेगा। कुछ जो मैंने छोटी-छोटी बातें आप लोगों के साथ में शेयर करी हैं तो शायद आप लोगों को कुछ अच्छी लगें, तो अच्छी लगें तो जाते-जाते प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करते हुए जाना और वीडियो को मेरी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे और लोगों के पास पहुँचें और मैं जल्दी से जल्दी आगे बढ़ूँ। तो पुलाव देख सकते हैं सिंपल तरीके से मैंने बनाया है। तो नेक्स्ट वीडियो मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखें और आगे मिलते हैं।